वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का बीईओ और पीसीएस की डे वाइज सीरीज में। इस सीरीज में जो आज हम टॉपिक पढ़ेंगे वो है यूपी स्पेशल। और यूपी स्पेशल में जो टॉपिक आज हमारा रहेगा वो है उत्तर प्रदेश के प्रमुख निर्यात केंद्र। ठीक है, यानी यूपी किस इलाके से क्या चीज़ एक्सपोर्ट करता है उसके बारे में बातचीत आज करी जाएगी। ठीक है, यूपी बहुत सारी जगहों के लिए फेमस है, मतलब बहुत सारी जगह यूपी की अपने विशिष्ट उत्पादों के लिए फेमस है। तो आज ज़रा उसी के बारे में यहाँ बातचीत हम करेंगे। देखो भाई, छोटा सा वीडियो रहेगा, बहुत ज़्यादा लंबा नहीं होगा, लेकिन इसमें काम की जानकारी भर भर के आपको मिलेगी जो पेपर में काफ़ी आपको हेल्प करेगी। देखिए पहला, देखिए पहला है नोएडा। नोएडा से क्या क्या चीज़ें एक्सपोर्ट होती हैं, मतलब एक्सपोर्ट करता है नोएडा क्या क्या चीज़ें। देखो, रत्न और आभूषण करता है, परिधान करता है यानी कपड़े, इलेक्ट्रॉनिक्स करता है, कंप्यूटर हार्डवेयर सॉफ्टवेयर और चमड़ा, ये सारी चीज़ें एक्सपोर्ट होती हैं नोएडा से। इसके अलावा आगे हम बढ़ें तो ग्रेटर नोएडा हो गया, नोएडा हो गया और गौतम बुद्ध नगर। वैसे मैं आपको बता दूं जो जिला है वो गौतम बुद्ध नगर ही है, नोएडा नाम का तो कोई जिला है ही नहीं। क्षेत्र जो है वो आपका गौतम बुद्ध नगर है, गौतम बुद्ध नगर के अंतर्गत ही सम्मिलित होता है नोएडा। नोएडा का फुल फॉर्म भी मैं आपको बता देता हूँ। नोएडा ये है new Okhla industrial development authority, ध्यान रखना। ठीक है, ये है नोएडा, आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ से अगर हम देखें कि यहाँ से क्या-क्या एक्सपोर्ट होता है तो देखिए इलेक्ट्रॉनिक्स गुड्स एक्सपोर्ट होते हैं, याद रखिएगा। इसके अलावा कंप्यूटर हार्डवेयर सॉफ्टवेयर, परिधान, अभियांत्रिकी यानी इंजीनियरिंग वाली चीज़ें, ऑटोमोबाइल और रासायनिक वस्तुएं यहाँ से एक्सपोर्ट होती हैं। साहिबा साहिबाबाद, लोनी, पिलखुआ, गाजियाबाद से क्या क्या एक्सपोर्ट होता है? रासायनिक वस्तुएं होती हैं, अभियांत्रिकी होती है, परिधान, वस्त्र, अभियांत्रिकी मतलब इंजीनियरिंग होती है, ध्यान रखना। वस्त्र, हाथ छपाई, हर्बल दवा, सौंदर्य प्रसाधन, सौंदर्य प्रसाधन का मतलब हो गया जो ब्यूटी प्रोडक्ट है, हड्डियों के बटन, मोती, कला आभूषण और कारपेंट्री, ये सारी की सारी चीज़ें जो है साहिबाबाद, लोनी और पिलखुआ, गाजियाबाद से हम लोग एक्सपोर्ट करते हैं। मेरठ से क्या क्या जाता है? खेल का सामान, ये पेपर में कई बार पूछा गया प्रश्न है, यहाँ से पेपर में सवाल मिलेंगे आपको, एरिया दे देगा और कहेगा ये किस चीज़ के लिए फेमस है। तो मेरठ में खेल का सामान है, वस्त्र है, हाथ छपाई है, ब्लॉक है, स्क्रीन है, हथकरघा, सोने के आभूषण वगैरह वगैरह, ये सारी चीज़ें यहाँ से आपको मिलेंगी। ठीक है, सहारनपुर से देखेंगे तो नक्काशीदार लकड़ी, खिलौना, लकड़ी की सजावटी वस्तुएं, फर्नीचर और चावल।
खुर्जा बुलंदशहर की बात करेंगे तो मिट्टी के बर्तन है, मिट्टी के बर्तनों पर चित्रकारी है, चीनी मिट्टी, चीनी खपरा, स्नानागार की उपयोगी वस्तुएं इत्यादि इत्यादि। अलीगढ़ और पुरदिल नगर से क्या हमें एक्सपोर्ट करते हैं हम लोग? ताला, बिल्डर्स हार्डवेयर, धातु कला, कांच, चीनी मिट्टी का मनका और शिल्प वस्तुएं, ठीक है। हाथरस से क्या होता है? तो कांच है, चीनी मिट्टी के मनका है, पत्थर है, मनका से जड़ा हुआ पीतल का लैंप है, ये सब हाथरस से। आगरा से देखो, रेशम का गलीचा या कालीन, हस्तशिल्प की वस्तुएं, बूटेदार वस्तुएं, आभूषण, जड़े हुए आभूषण, संगमरमर की वस्तुएं, ठीक है, संगमरमर जड़ी वस्तु, पत्थर कला, ठीक है, हाँ, पत्थर कला के टुकड़े या चमड़े के जूते और चप्पल और बैग सब आगरा से होता है। फिरोजाबाद से अगर हम देखें तो कांच के टुकड़े, कांच की वस्तुएं, आप बेसिकली कांच की चूड़ी और वैज्ञानिक उपकरण ध्यान रखना। मुरादाबाद की हम बात करेंगे तो कला धातु के बर्तन, ठीक है, कला आभूषण और हड्डी के आभूषण जो है मुरादाबाद में मिलते हैं। रामपुर में क्या मिलेगा? कढ़ाई का काम मिलेगा, ध्यान रखना रामपुर। बरेली की बात करेंगे तो बरेली का जरी जरदोजी, कढ़ाईदार वस्तुएं, चावल, और यहाँ से मैं इसमें जोड़ना चाहूँगा बांस के प्रोडक्ट भी बहुत ज़्यादा फेमस है बरेली के, ध्यान रखना। मथुरा की बात करेंगे तो पत्थर शिल्प, ठीक है, ठप्पा छपाई, हाथ छपाई, घुंघरू और लघु लघु छपाई। नगीना और बिजनौर की बात करेंगे तो कंघी है, हड्डी शिल्प है, लकड़ी पर नक्काशी है। शाहजहाँपुर का कालीन फेमस है। कन्नौज फेमस है अपने इत्र और परफ्यूम के लिए, गुलाब जल, चंदन की लकड़ी का तेल आधारित परफ्यूम, सब वही है, परफ्यूम ही है। फर्रुखाबाद की बात करेंगे तो ऊन और रेशम पर हाथ छपाई, जरदोजी का काम, ठीक है, लकड़ी का टुकड़ा और तरकशी। लखनऊ की बात करेंगे तो लघु छपाई, चिकन जरदोजी, आयुर्वेदिक दवाएं, आम, तंबाकू, बाटिक, ऊंट की हड्डी पर नक्काशीदारी, ये सब होता है। मैनपुरी की बात करेंगे तो तंबाकू, लहसुन के उत्पाद, लकड़ी पर तरकशी का काम, ये यहाँ से हम एक्सपोर्ट करते हैं। मुजफ्फरनगर की बात करेंगे तो चावल और और कागज़ यहाँ से एक्सपोर्ट होता है। कानपुर तो खैर कानपुर है। कानपुर की बात करेंगे तो चमड़ा है, चमड़े के बैग हैं, बैग है, सूटकेस है, चमड़े के परिधान, सॉफ्टवेयर निर्यात, केमिकल इंजीनियरिंग, ऑटोमोबाइल, वस्त्र, हथकरघा, पावरलूम, दवा और मसाले। उन्नाव की बात करूँ तो चमड़ा है, चमड़े का सामान है। फतेहपुर की बात करेंगे तो आलू के उत्पाद, हस्त मुद्रण वस्तुएं। महोबा है पान की पत्ती। आजमगढ़ है साड़ी, रेशम, पोशाक सामग्री, काली मिट्टी के बर्तन। मऊ की बात करेंगे तो हथकरघा और मशीन करघा द्वारा निर्मित कपड़े।
जौनपुर की बात करेंगे तो हाथ से बना हुआ ऊनी कालीन, कालीन पर हाथ से सुई द्वारा किया गया कार्य। वाराणसी की बात करेंगे तो ऊनी हस्तशिल्प, फैंसी वस्तुएं, जामदानी, सिल्क, जरी जरदोजी, हस्तशिल्प, जरी वस्त्र, लकड़ी के खिलौने और मीनाकारी, ये सब यहाँ से आपको वाराणसी से मिलेगा। मिर्ज़ापुर की बात करेंगे तो ऊनी और सूती कालीन हाथ से बना हुआ, चंदौली का चावल फेमस है, गोरखपुर का डिस्पोजल सिरिंज और टेराकोटा यानी मिट्टी की चीज़ें। टांडा और अम्बेड अंबेडकर नगर का जामदानी फेमस है। सीतापुर से ड्यूरीज जो है एक्सपोर्ट किए जाते हैं। झांसी की बात करेंगे तो पीतल का काम है, ललितपुर में पीतल का काम है, बांदा में शजर स्टोन है, ध्यान रखना। बहराइच का सूती धागा फेमस है और गोंडा का लकड़ी के टुकड़े। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। आगे उत्तर प्रदेश के प्रमुख लघु एवं कुटीर उद्योग, चलिए देखते हैं। दरी के लिए कौन कौन से फेमस है तो सीतापुर फेमस है, बरेली फेमस है, आगरा है, अलीगढ़ है, इटावा है, मिर्ज़ापुर है, शाहजहाँपुर है। गलीचा के लिए आगरा फेमस है, वाराणसी फेमस है, भदोही और मिर्ज़ापुर। दिया सलाई के लिए बरेली, सहारनपुर, प्रयागराज, मेरठ, रामपुर फेमस है। साबुन में कानपुर, आगरा, मोदीनगर, गाजियाबाद, मेरठ फेमस है। चीनी मिट्टी के बर्तन में खुर्जा और गाजियाबाद फेमस है। नल के पाइप जो है प्रयागराज, कानपुर, लखनऊ में बनते हैं। औषधि जो है कानपुर, झांसी, लखनऊ और सहारनपुर की यहाँ पर बेसिक काम है इसका। टॉर्च जो है लखनऊ में बनती है, अब तो शायद मुझे लगता बनती भी होंगी, अब तो टॉर्च का जो है मार्केट ही ख़त्म हो गया, अब तो लोग मोबाइल यूज़ करते हैं। लकड़ी के खिलौने के लिए लखनऊ और वाराणसी फेमस है। बैंत की छड़ियाँ बरेली में हैं। खेल का सामान आगरा और मेरठ। पीतल और कलई के बर्तन आपको वाराणसी, मिर्ज़ापुर, फर्रुखाबाद, हाथरस, अतरौली, मुरादाबाद, शामली, हापुड़ और बड़ौत में मिलेंगे। ठीक है, बर्तनों पर कलाई और नक्काशी का जो काम है ये मुरादाबाद और मिर्ज़ापुर में हो रहा है। पीतल के ताले, सरौते, चाकू, छुरियाँ और कैंचियाँ ये कहाँ मिलेंगी? हाथरस, मथुरा, अलीगढ़ और मेरठ में, ध्यान रखना। पीतल की मूर्तियाँ मेरठ में मिलेंगी और लोहे के बाट आपको सहारनपुर और आगरा में मिलेंगे। रंग रोगन और वार्निश के जो क्षेत्र हैं यूपी में वो कानपुर है, मेरठ है, गाजियाबाद है, मोदीनगर है, बरेली में, सहारनपुर में, मतलब बरेली और लखनऊ में इनका काम होता है। सिगरेट के कारखाने सहारनपुर और गाजियाबाद में हैं। हथकरघा और सूती वस्त्र उद्योग के लिए मेरठ, देवबंद, धामपुर, सिकंदराबाद, टांडा, मगहर, मऊ और मुबारकपुर फेमस है। कंबल यूपी में मुजफ्फरनगर, नजीमाबाद और लावड़ मेरठ में मिलेगा। लकड़ी के फर्नीचर का काम हाथरस, वाराणसी, सहारनपुर और बरेली में हो रहा है। लकड़ी पर नक्काशी का काम सहारनपुर और नगीना में हो रहा है।
जरी और चिकन पर गोटे का काम मथुरा और वाराणसी में हो रहा है। हाथ से कागज बनाने की कला जो है ये मथुरा, कालपी और कागजी सराय में है। इत्र और सुगंधित तेल का काम कन्नौज, गाजीपुर, जौनपुर, लखनऊ और प्रयागराज में हो रहा है। मिट्टी के खिलौने जो है आगरा और गोरखपुर में बन रहे हैं और बिस्किट जो है मोदीनगर, आगरा और अलीगढ़ में बनाए जा रहे हैं। ठीक है, और देखते हैं अगला टॉपिक है उत्तर प्रदेश के प्रमुख उद्योग, इनको भी देख लो जरा। इसमें हम ये देखेंगे कहाँ पर कौन सा उद्योग फल फूल रहा है, पेपर में यहाँ से सवाल आपको मिल जाएगा। देखो जरा, सिंपल सा है, वही है। डीजल लोकोमोटिव वर्क यूपी में कहाँ पर है भैया? डीजल लोकोमोटिव वर्क का मतलब हुआ जो डीजल वाले इंजन ट्रेन के होते हैं, ठीक है, वो कहाँ पर हो रहे हैं सही, या उनका काम कहाँ हो रहा है, तो वो हो रहा है मडुआडीह वाराणसी में। सिंगरौली कोयला खान कहाँ पर है? सिंगरौली सोनभद्र में है। उर्वरक कारखाने कहाँ पर है यूपी में? फूलपुर में है, गोंडा में और गोरखपुर में, ध्यान रखना, फूलपुर प्रयागराज। मॉडर्न बेकरीज कहाँ पर है? कानपुर में है। इंडियन टेलीफोन इंडस्ट्रीज कहाँ पर है? रायबरेली नैनी में है। ठीक है। Bharat pumps and compressors limited कहाँ पर है भैया? ये है नैनी प्रयागराज में। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड कहाँ पर है? लखनऊ में है, कानपुर में है, जगदीशपुर में है, अमेठी में। डीप फ्रीज मीट प्लांट ये है टूंडला में। डीप फ्रीज मीट प्लांट का मतलब हुआ कि जानवरों को काट के यहाँ पर फ्रिज में डाल दिया जाता है, जिससे वो लंबे समय तक सुरक्षित बने रहें। एक तरीके का बड़ा सा कोल्ड स्टोर समझ लो। ट्रांसफार्मर फैक्ट्री यूपी में कहाँ है? झांसी में है। सीमेंट कारखाना कहाँ है? चुर्क और डाला में, सोनभद्र। ठीक है। अपट्रॉन कैपेसिटर लिमिटेड किधर है भैया? लखनऊ में है। भारतीय चमड़ा रंगाई और जूता संस्थान किधर है? कानपुर में। तेल शोधन कारखाना यूपी में एक ही है, मथुरा में, ध्यान रखना, ओआईसी का है, oil India limited, all India corporation का। हिंदुस्तान एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम कॉर्पोरेशन कहाँ पर है? रेणुकूट में है, सोनभद्र में। परमाणु शक्ति केंद्र यूपी में एक ही है, नरोरा बुलंदशहर में। और कृत्रिम अंग निर्माण केंद्र कहाँ पर है? यूपी में, कानपुर में, ध्यान रखना। ठीक है साथियों, इसी के साथ ये मैंने बोला था छोटी सी क्लास है और ज़्यादा लंबी चौड़ी नहीं है। अगली जो हमारी क्लास होगी साथियों, उसमें हम बात करेंगे यूपी की प्रमुख जनजातियों की। ठीक है, हाँ, ये वीडियो काफ़ी हमारा छोटा है लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, फिर भी आपको यहाँ पे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन इसमें मिली होगी, ऐसी उम्मीद करता हूँ। तैयारी करते रहिए, मेहनत करते रहिए साथियों, जल्दी ही हमें बीईओ का नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। ठीक है, तो तैयारी करते रहिए, मेहनत करते रहिए। मिलते हैं साथियों अगली क्लास में। कोई भी डाउट हो तो कमेंट के माध्यम से पूछ लीजिए साथियों। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।